Clavam BID dry syrup जो कि बनाया जाता है एल्कम लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। अमोक्सिल 200 mg and 5 ml रहता है और क्लैवुलैनिक एसिड इसके अंदर 28.5 mg and 5 ml रहता है। 30 ml का ये सिरप रहता है, जिसका MRP की बात करें तो इसका MRP रहता है 60.80 रहता है। तो ये सिरप जो कि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन, ये एक एंटीबायोटिक है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन में काम करता है और TB में भी इसको यूज़ किया जाता है। तो इस वीडियो में मैं इसका यूजर्स, बेनिफिट्स, साइड इफेक्ट, कैसे यूज़ होता है, ड्रग कैसे काम करेगा, सेफ्टी एडवाइस क्या रखने का, डोज मिस हो जाए तो कैसे लेने का और इसका सब्स्टिट्यूट कौन कौन सा अवेलेबल है मार्केट में, तो वो सब बातें इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा ताकि Clavam BID dry syrup के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी मिल सके। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद। Clavam BID dry syrup जो कि बनाया जाता है एल्कम लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। अमोक्सिल 200 mg and 5 ml रहता है। क्लैवुलैनिक एसिड 28.5 mg and ml रहता है और ये जो कि 30 ml का रहता है, जिसका MRP 60.80 रहती है, मतलब 61 रुपीज़ के करीब रहती है। तो Clavam BID dry syrup एक एंटीबायोटिक ड्राई सिरप है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन में काम करता है। ये ईयर में, नोज़ में, थ्रोट्स में, चेस्ट में, लंग्स में, टीथ में, स्किन में और यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन में भी काम करता है। ये कैपेबिलिटी रखता है ताकि बैक्टीरिया को मारने में और उसकी स्प्रेडेबिलिटी को रोकने में हेल्प करता है। तो ये केवल यूज़ होता है टीबी के अंदर यूज़ करता है और ये ट्रीटमेंट करता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन में इसको यूज़ किया जाता है। तो अगर आप इसको ज़्यादा पिला रहे हो, डॉक्टर की सलाह से नहीं पिला रहे हो, कंटिन्यूसली पिलाई जा रहे हो, तो कुछ साइड इफेक्ट हो सकता है, जैसे कि नोजिया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, डायरिया हो सकता है, एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है, स्किन पे रैशेस आ सकते हैं। तो ये सब कॉमन साइड इफेक्ट है जो कि आपको हो सकता है। तो जब भी इसको पिलाए तो डॉक्टर की सलाह से पिलाए, डॉक्टर जितना डोज और ड्यूरेशन बोले उतना पिलाए, इसको तोड़ के वगैरह ना दे और इसको जब भी पिलाए तो इसके स्टेराइल वाटर को मिक्स करके अच्छे से पिलाए। तो Clavam BID dry syrup काम कैसे करता है, तो इसके मैकेनिज्म की बात करें तो इसके अंदर कंटेंट जो डाला गया है वो अमोक्सिलिन एंड क्लैवुलैनिक एसिड डाला गया है, जो कि अमोक्सिलिन एक क्या है कि ये बैक्टीरिया के सेल्स वाल को कवर करता है, जिससे क्या होता है बैक्टीरिया को सर्वाइव करने के लिए जो फूड रहता है तो वो नहीं मिलता, जिससे बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं होता। और बीटा लैक्टमेज इसके अंदर क्लैवुलैनिक एसिड है जो कि एक बीटा लैक्टमेज एंजाइम है जो कि इनिबिट कर देता है उसके बैक्टीरिया को, और दोनों ही साथ में इफेक्टिवली काम करते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन में। तो ऐसे काम करता। तो इसके बारे में अगर आपको कुछ भी डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, अदरवाइज जो डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी है वहाँ पे पूछ सकते हो। चैनल पे और वीडियो पे पहली बार आप विजिट किए हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है उसको दबाएं ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक एक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।